Hey everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ chana daal pakode की recipe शेयर कर रही हूँ। ये बहुत ही टेस्टी और इजी टू प्रिपेयर होते हैं। यहाँ पे मैंने 250 ग्राम सोक की हुई chana daal को दो से तीन लहसुन और एक इंच अदरक के साथ कोर्सली ग्राइंड कर लिया है। ग्राइंड करने के बाद इसे एक प्लेट पे निकाल लीजिए। अब इसमें एक मीडियम साइज़ प्याज, हरा धनिया और हरी मिर्च काट के डाल लीजिए। साथ ही साथ इसमें आप दो से तीन टेबल स्पून बेसन डाल दीजिए और थोड़ा सा रेड चिली पाउडर और टर्मरिक डालिए। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। एक पैन में ऑयल गरम कीजिए। जब ऑयल अच्छा हॉट हो जाए तो उसमें ये pakode धीरे धीरे एक एक करके डाल दीजिए। अब इन पकौड़ों को मीडियम फ्लेम पे जब तक फ्राई करिए तब तक ये गोल्डन ब्राउन कलर के नहीं हो जाते। ये देखिए हमारे pakode बन के तैयार हैं। अब आप इसे किचन टाल या टिश्यू पेपर पे निकाल लीजिए। अब इन पकौड़ों पे थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंकल कीजिए और अपनी फेवरेट चटनी के साथ सर्व कीजिए। Thanks for watching.